taxheal डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पर मैं CA satbir singh आपका स्वागत करता हूं।
रेगुलर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें ताकि जैसे ही हम कोई नया अपडेट डालें आपके पास इमीडिएटली यह अपडेट पहुंच जाए।
तैंतीसवीं gst council meeting की दूसरी बैठक चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को हुई है। उसमें Real Estate से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं, जैसे कि यदि रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है जो कि affordable Segment में नहीं आती है तो उस केस में gst के रेट फाइव परसेंट कर दिए गए हैं और इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। यदि affordable housing में कोई Real Estate property आती है, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी, तो उस केस में gst के रेट वन परसेंट होंगे और इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिलेगा। Effective date first April two thousand nineteen होगी। affordable housing के लिए जो डेफिनेशन होगी उसके लिए रेजिडेंशियल हाउस या फिर फ्लैट का कारपेट एरिया यदि नब्बे स्क्वायर मीटर तक है नॉन मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ या फिर टाउन्स में, और यदि साठ स्क्वायर मीटर तक है in metropolitan cities having value up to rupees forty five lakhs. यहाँ पे मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ कौन सी हैं उन्हें आप अपनी स्क्रीन पर रेफर कर सकते हैं। इसके अलावा जो इंटरमीडिएट टैक्स है डेवलपमेंट राइट पे, जैसे कि T D R, J D A, lease premium, F S I पे, वो भी एग्जाम्प्ट होगा उन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी के लिए जिन पे के gst पेबल होगा। इस स्कीम की डिटेल को कमेटी के द्वारा वर्कआउट किया जाएगा और gst council meeting में इसे रखा जाएगा जो कि इसे अप्रूव करेगी। gst council ने जो रिकमेंडेशन की है उनके बेनिफिट बायर को ये होंगे कि उसे जो घर है वो फेयर प्राइस पे मिल जाएगा, बायर का इंटरेस्ट जो है वो प्रोटेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा कैश फ्लो प्रॉब्लम जो है डेवलपर की वो भी सॉल्व हो जाएगी, और जो अनयूटिलाइज इनपुट टैक्स क्रेडिट है जो कि कॉस्ट बन जाती थी किसी भी प्रोजेक्ट की, वह रिमूव हो जाएगी और Builder के लिए टैक्स कंप्लायंस करनी आसान हो जाएंगी। gst council meeting में ये भी डिसीजन लिया गया कि lottery पर टैक्स रेट के ऊपर और डिस्कशन की ज़रूरत है, इसके लिए ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को बना दिया गया है। इन सभी रिकमेंडेशन के लिए सरकार जल्द ही नोटिफिकेशन और सर्कुलर जारी करेगी। इस प्रेस रिलीज को पढ़ने के लिए लिंक इस gst news की वीडियो डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है।
आज की gst की न्यूज़ आपकी आपको कैसी लगी इसके बारे में हमें बताएं। लाइक करें और शेयर करें। जितना अधिक आप लाइक करते हैं और शेयर करते हैं उतनी ही अधिक हमें प्रेरणा मिलती है कि हम और भी अधिक अच्छी gst की न्यूज़ आप तक पहुंचा पाएँ।